नमस्कार वेलकम टो आवर चैनल फ्रेंट्स इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं नीट 2022 एक जाम पोस्टपॉन को लेकर के जो स्टोंन की डिमांड हो रही है दोस्तोव वो क्यो हो रही है उसके चैनल भड़े कारण है सबसे पहला कारण है दोस्तों कांसलिंग है फिन गांप्लीटीड ज़स्ट फ्यू डेज बैक हाउ था ड्रोपर वुड प्रिपेर इन जिन धरी है lubん तो दोस्तों काउंसलिंग अभी अभी कंप्लीट हुई है और मोपप राउंड में या फिर स्ट्रेविकेंसी राउंड के तो कहीं कहीं अभी चल भी रही है तो इतने कम समय में कैसे जो है त्यारी की जा सकती है ड्रोपर्स के लिए बात बोली गई है दूसरा जो डिजन बता साथ में दोस्तों सी उसेट एक्जाम आर सेड्यूल इन फर्स्ट एंड सेकेंड वीक उप चुलाई हाउड स्टुडेंट विल प्रिपेर फॉर ओल्ड एक्जाम टुगेधर कुछ दोस्तों जो ग्रेजियोशन कर रहे हैं सी उसेट की एक्जाम डेट जो है वो भी क्लैस कर रही है तो दोने एक्जाम की एक साथ प्रिपेरेशन करना बहुत टफ हो जाता है उसके बाद दोस्तों दाकैडमिक सेशन हैं स्टार्ट रिसेंट ले सो हाउड वूड डे स्टार्ट रहे हैं तो न्यू सेशन को कैसे स्टार्ट कर जा सकता है instead of making a seat and wait for counseling for third fourth month give us proper time for preparation अगर हमको third से fourth month तक counseling के लिए wait करना पड़ रहा है तो कैसे जोस्तो जो है exam इतना जल्दी लिया जा सकता है ऐसा बोला गया है और मॉपपराउंड ओफ states came on two to three days ago less time for need 2022 due to counseling तो दोस्तों मॉपपराउंड के भी जो है दो से तीन दिन पहले ही जो है खतम हुई है states के अंदर तो 2022 के exam के लिए कैसे वो जो है इतने कम समय में preparation कर सकते है तो दोस्तों ये कुछ जो है queries आ रही है strengths की और बोल रही है कि exam जो है at least for September मन तक जो है postpone किया जाए च्योंकि दोस्तों last year का exam है वो September में था और चलो September में हुआ कोई दिक्कत नहीं लेकिन उसके बाद counselling जो है इतने लेट हो गई उसके कान दोस्तों आप strengths को जो है समस्या आ रही है अपनी त्यारी करने में तो कि time जो है वो बहुत कम बचाए दोस्तों तो आपका क्या मानना है नीचे comment section जुरूर बताएं ये वीडियो देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों और बहुत से strengths जो है Twitter पर भी tweet कर रहे हैं और दोस्तों काफी जो है दिमांड कर रहे हैं कि एक jam post put हो जाए वीडियो देखने के लिए धन्यवाद थैंक्यों